घर का वह कोना जहां मा रहती है जिसके समक्ष सब अपना मिचलाया कलेजा लेकर जाते हैं मा की छवी ही कुछ ऐसी है कि जो उसके समक्ष बैठा घीतर का सब कचरा बाहर चाहे वह मा द्वारा ही जाए अन्य के प्रती हो अथवा मा के जीवन साथी के ही प्रती और तो और मा का शांत, मौन मुखडा देख सब उस पर दूसरे का अधिक हिमायती होने का दोशा रोपन करना भी नहीं छोड़ते और हम चले आते हैं बमन के पश्चात, हलका जी लिए, बगएर तनिक भी विचार किये कि जो हमने मा को दिया वह उससे कैसे निवटेगी आखिर किसके समख्ष वह अपना जी हलका करेगी, मा को भी नहीं पता सो वह यह सब अपने पेट में रख लेती है, यह घटनाएं उसे बातज उद्वेग देती हैं यह जो मा का फूला पेट है ना, जिसकी गाठ का तुमने ऑपरेशन कराया था, किन्तु समस्या तब भी हलना हुई थी होगी भी नहीं, हम आज भी अहिंसा प्रिय होने के गुमान में जीवन जीए जाते हैं और मा, परिवार की शांती है तु, चुप चाप अपने बली देती है